इस वक्त Chandipura Virus को लेकर चिंता बनी हुई है। गुजरात के बाद अब ये वायरस राजस्थान में भी पैर पसार चुका है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक राजस्थान के डूंगरपुर जिले में तीन साल के बच्चे को चांदीपुरा वायरस पॉजिटिव होने की पुष्टि हुई है, जिसके बाद राजस्थान सरकार और चिकित्सा विभाग अलर्ट मोड पर आ गया है। ऐसे में चलिए आपको बताते हैं कि आखिरकार क्या है ये Chandipura virus. Chandipura virus एक गंभीर वायरस है, जिसकी पहला मामला 1965 में भारत के महाराष्ट्र राज्य के चांदीपुरा गांव में देखने को मिला था। हेल्थ एक्सपर्ट्स के मुताबिक ये वायरस रबडोविरिडे परिवार से संबंधित है और मादा फ्लोबोटोमाइन मक्खी, मच्छरों, टिक्स और सैंडफ्लाइज के काटने से फैलता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक भारत में यह वायरस 2004 से 2006 और 2019 में महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और गुजरात जैसे राज्यों में फैल चुका है। इस स्थिति में बुखार, फ्लू जैसे सामान्य लक्षणों के साथ साथ एक्यूट एंसेफ्लाइटिस यानी दिमाग की सूजन की समस्या हो सकती है। इसके कारण संक्रमित व्यक्ति को बुखार, दस्त, उल्टी और शरीर में अकड़न जैसे लक्षण नजर आते हैं। बता दें कि गंभीर मामलों में यह कोमा और यहां तक कि मरीज की जान तक ले सकता है। यह वायरस मुख्य रूप से 9 से 14 वर्ष की उम्र के बच्चों को प्रभावित करता है, जो बच्चों के लिए एक बड़ा खतरा बन गया है। इस वायरस से बचाव के लिए सबसे पहले मच्छरों से बचाव करना जरूरी है, क्योंकि यह मच्छरों के काटने से फैलता है। इसके लिए मच्छरदानी का इस्तेमाल करें, घर के आसपास पानी जमा न होने दें, मच्छर भगाने वाले तरल पदार्थों का उपयोग करें और फुल आस्तीन के कपड़े पहनें। इसके अलावा स्वच्छता का ध्यान रखें। इसके लिए पके हुए भोजन को ढककर रखना और दूषित पानी न पीना और हाथों को बार-बार धोना जरूरी है। वहीं अगर आपको इस वायरस के कोई भी लक्षण दिखाई दे तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।